तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, यदि आपने flipkart से कोई सामान ऑर्डर किया है और वह सामान आपने कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर किया और उस सामान को आप वापस करना चाहते हैं और वापस करके पैसा अपने बैंक खाते में आप लेना चाहते हैं, तो किस तरह से यह प्रोसेस आप अप्लाई करेंगे, क्या तरीका होता है, जो लेटेस्ट नया तरीका है उसी के बारे में आपसे हम बात करने वाले हैं। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम करेंगे कंटिन्यू। वीडियो अच्छी लगेगी तो इस वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। आए दोस्तों आगे बढ़ेंगे, समझेंगे कैसे कैसे क्या करना है। हमें सबसे पहले flipkart ऐप को ओपन कर लेना होगा, ठीक है। flipkart ऐप को ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है, दिखाई देता है, जैसा आप देख पा रहे हैं, ठीक है। हमें यहाँ पे अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अकाउंट वाले ऑप्शन पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने नया पेज आ जाएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा माई ऑर्डर्स का। माई ऑर्डर्स के नीचे एक ऑप्शन होगा व्यू ऑल ऑर्डर्स का। सिंपल व्यू ऑल ऑर्डर्स पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम व्यू ऑल ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे हमारे सामने ऐसा कुछ पेज दिखाई देने लगेगा। सबसे पहले हमें जिस सामान को रिटर्न करना और अपना पैसा लेना है उस पर हमें क्लिक करना होगा। तो हमारा यही वाला है पहला वाला, तो इस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाता है, जैसा आप देख पा रहे हैं। अब हमें सिंपल है क्या करना है, नीचे रिटर्न का ऑप्शन है, रिटर्न के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। रिटर्न के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ध्यान देने वाली बातें होती हैं दोस्तों। कभी-कभी ना केवल रिप्लेसमेंट का ऑप्शन आता है, रिफंड का ऑप्शन नहीं आता है। वह किस कारण से नहीं आता है, यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बातें होती है। आप यहाँ पे जैसे, जैसे देख सकते हैं प्रोडक्ट के बारे में चार पाँच रीजन पूछ रहा है, ठीक है। तो इसमें से यदि आपको रिप्लेसमेंट का वहाँ पे ऑप्शन दिखे, रिफंड का ना दिखे, तो बैक आके फिर से ऑप्शन बदल लीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन के अनुसार ही रिफंड होता है। जैसे आपको मैं बेसिक सा जानकारी देना चाहूँगा, जैसे देखिए इसमें बहुत सारे ऑप्शन आए हैं ना, तो हम यहाँ पे क्वालिटी, प्रोडक्ट की क्वालिटी के ऊपर यदि कमेंट करते हैं तो हमें रिफंड मिलता है। तो quality of product as not expected, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब item not performing as expected, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। कमेंट में लिख दूंगा not good, not good. अब यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अभी देखिए मेरा रिफंड का ऑप्शन आ जाएगा। देखिए आ चुका सेकंड पे। यदि आपका नहीं आ रहा है तो बैक जाके फिर दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा, दूसरा दूसरा, फिर रिफंड का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। अब सिंपल हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें रिफंड पर क्लिक करना है, ठीक है। दोस्तों आपने तो कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर किया होगा, मैंने यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट किया इसलिए मेरा ओरिजिनल पेमेंट मोड आ रहा है। लेकिन आपको क्या करना है, रिफंड पे जैसे क्लिक करेंगे, मैं साइड में दिखा पा रहा हूँ, वहाँ पे दो ऑप्शन आएगा। पहले पे होगा बैंक अकाउंट, दूसरे पे होगा गिफ्ट कार्ड या गिफ्ट वैलेट। तो आपको बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है।
उसके बाद आपका बैंक का डिटेल्स मांगा जाएगा, जैसे अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, आपका नाम और पूरा डिटेल्स वहाँ पे अच्छे से भर दीजिएगा। भरने के बाद ओके कर दीजिएगा। ओके करेंगे तो आपका अकाउंट यहाँ पे बन के आ जाएगा। जैसे मेरा ओरिजिनल पेमेंट मोड आया, ऐसे आपका अकाउंट बन के आ जाएगा। उस पर सेलेक्ट करिएगा। सेलेक्ट करने के बाद सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करिएगा और जैसे सबमिट रिक्वेस्ट पे आप क्लिक करेंगे आपका आर्डर यहाँ पे refund के लिए प्रोसेस हो जाएगा और दो दिन में जब आपका ऑर्डर पिकअप हो जाएगा उसके अगले दिन आपका पैसा आपके उसी खाते में आएगा जो खाता आपने ऐड किया है। और डिलीवरी बॉय आएगा, जिस एड्रेस से आपका सामान उठाया था, आ, मतलब दिया था, वहीं पे आकर आपका सामान उठा लेगा और वापस लेकर चला जाएगा। तो दोस्तों रही ना कमाल की वीडियो। वीडियो हमारी अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।